नमस्कार दोस्तों, ये है Ampere का सबसे सस्ता Electric scooter V48 जो कि लो स्पीड वाला मॉडल है और लेड एसिड बैटरी के साथ आता है। इसमें तीन कलर का ऑप्शन मिलता है, रेड, ब्लू और ब्लैक, और आप देख रहे हैं इसका ब्लू कलर। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज क्या है, रेंज क्या है और इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है। सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखना। जैसा कि दोस्तों इसका कलर देख सकते हो, काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल की तरफ। तो यहाँ पर आपको वाइजर पर Ampere V48 की ब्रांडिंग मिलती है। यहाँ पर आपको नॉर्मल टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले, और नीचे की साइड में आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है नॉर्मल बल्ब के साथ, और नीचे की साइड में यहाँ पर आपको Ampere V48 की ब्रांडिंग मिल जाती है। और यहाँ पर इसका जो कलर है वो वाइट और ब्लू दे रखा है, और इसके साइड में दोनों साइड में आपको ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं और सिक्सटीन बाई थर्टी का टायर साइज मिल जाता है और वन थर्टी एम एम की ड्रम ब्रेक मिल जाती हैं और टेन इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी शानदार यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। और इसके रियर की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको कॉयल स्प्रिंग टाइप के एडजस्टेबल सस्पेंशन मिल जाते हैं, इनको आप आसानी से एडजस्ट भी कर सकते हो। इसके रियर में भी आपको जो है सिक्सटीन बाई थर्टी का टायर साइज मिल जाता है और इसके व्हील के अंदर ही आपको जो है टू फिफ्टी वाट की V L D C waterproof motor देखने को मिल जाती है। इसमें 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मिल जाती है और इसकी जो रेंज है वो 50 टू 55 किलोमीटर पर आवर की है और सात से आठ घंटे की इसकी चार्जिंग टाइम है। और यहाँ पर भी आपको जो है कॉइल स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाते हैं, यहाँ पर भी आपको जो है प्लेट दी गई है और यहाँ पर वन थर्टी एम एम की ड्रम ब्रेक है। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो इसमें आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर मिल जाता है। यहाँ पर आपको Ampere की ब्रांडिंग, यहाँ पर आपको बैटरी की परसेंटेज और बैटरी की वोल्ट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको रनिंग किलोमीटर, यहाँ पर आपको स्पीड मिल जाती है किलोमीटर पर आवर की। यहाँ पर आपको जो है रियर का ब्रेक लीवर, यहाँ पर आपको जो low beam high beam switch, यहाँ पर टर्न सिग्नल स्विच, यहाँ पर आपको हॉर्न का स्विच मिलता है। और इसके राइट हैंड साइड में आपको मिल जाता है मेन हेडलाइट का स्विच, यहाँ पर आपको जो है हॉर्न का दूसरा स्विच भी मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक्सीलेशन, यहाँ पर आपको फ्रंट ब्रेक का लीवर मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको की सेक्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको एक हुक भी मिल जाता है सामान लटकाने के लिए, और यहाँ पर आपको एक पानी की बोतल रखने के लिए स्पेस मिल जाता है और यहाँ पर भी आपको स्पेस मिल जाता है सामान रखने के लिए। ओवरऑल इसका जो लुक है काफ़ी अच्छा है। और इसके नीचे की साइड में यहाँ पर आपको चेसिस का नंबर देखने को मिल जाता है इस जगह पर, और इसका लेग स्पेस एरिया काफ़ी अच्छा मिल जाता है और 135 mm इसका ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको मिल जाता है पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट, और यहाँ पर आपको जो है एक ब्लू कलर का पैनल देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है Ampere V48 की ब्रांडिंग जो कि स्टिकर में दी गई है विद ग्राफिक्स के साथ। इसके रियर साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है नॉर्मल टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं।
और इसकी टेल लैम्प में भी आपको जो है नॉर्मल बल्ब दिए गए हैं, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो जल रही है। और नीचे आपको जो है रिफ्लेक्टर दिया गया है। और इसके ऊपर की साइड में आपको एक बड़ा सा कैरियर मिल जाता है सामान रखने के लिए, जिस पर आप सामान रख कर ले जा सकते हो थोड़ा बहुत। और यहाँ पर आपको Ampere V48 की ब्रांडिंग और यहाँ पर आपको बूट स्पेस का लॉकर मिल जाता है। इसकी सीट पर आपको Ampere की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसकी सीट की जो कुशनिंग है काफ़ी सॉफ्ट दे रखी है। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। यहाँ भी आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। और इसके सीट के नीचे आपको जो है बैटरी चार्ज करने के लिए चार्जिंग स्लॉट मिल जाता है। अब इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेते हैं। तो इसका बूट स्पेस दोस्तों ओपन हो चुका है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है एक एमसीबी का स्विच। यहाँ से आप इसको डायरेक्टली ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो है एलईडी का ऑप्शन नहीं मिलता है लाइट का। और यहाँ पर आपको मिल जाती है एक प्लेट। और यहाँ पर आपको मिल जाता है एक बैटरी को चार्ज करने के लिए चार्जर, जो कि Ampere कंपनी का है। और यहाँ पर आपको मिल जाती है एक ऑनर मैनुअल किट, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसमें आपको एक टूल किट भी दी गई है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। इसमें आपको अच्छा खासा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। तो अब मैं आपको इसकी बैटरी को दिखा देता हूँ, इसके ढक्कन को हटाकर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें आपको जो है लेड एसिड बैटरी मिल जाती है। इसमें आपको छोटी-छोटी टाइप की बैटरी मिलती हैं जो कि एक दूसरे से कनेक्टेड हैं दोस्तों, जो कि 48 वोल्ट की हैं। बैटरी को चार्ज करने में 7 से 8 घंटे का टाइम लगता है और एक बार चार्ज हो जाने के बाद 50 से 55 किलोमीटर की रेंज मिल जाती है। और इस बैटरी को चार्ज करने में तकरीबन 1 से 2 यूनिट का खर्चा आता है, जो कि 10 से 15 रुपये का आप मान के चलो। दोस्तों इसका ऑन रोड प्राइस है न्यू डीबी एंटरप्राइज का, जो कि बयालीस हज़ार एक सौ पचास रुपये है। शोरूम का नाम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप इस नीचे दिए नंबर पर भी कॉल कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।